तो बदन पे अभी सेंपूल लगा है और ये बुल्क की मारना बोलके मूँ पर भी काफी जादा लगा है अलो गाइस गुड मानिंग वेलकम टू माइन यू ब्लोग तो गाइस अभी सुबा के टाइम है और हम खेट की तरफ हैं तो गाइस इधर ये अमरूद का पेगा है इसमें अभी अमरूद लगने लगे हैं और पीछे ये टंकी है इसमें पानी भरा हुआ है जो बरसात का ही पानी है हमने इसमें एक भी वल्टी पानी नहीं भरा यह सब बर्सात का पानी भरा है तो गाइस आईए इधर थोड़ा चलते हैं इधर पीछे तरब मिर्ची की खेत है गाइस हमारी तो फ्रेंड्स आज को मौसम काफी ज़्यादा बढ़िया है और ठंडी ठंडी हमाय चल रहे हैं और दूब भी ज़्यादा नहीं है तो गाइस आज इधर चलते हैं तो गाइस यह पीछी तरब बैगन का पेड़ है तो इसमें भी बैगन बोया हुआ है और आज हमारे तरह पास तीन दोज से बारिस हो रही है, लगा तार तीन दोज से बारिस हो रही है, तो काफी ज़्यादा कीचड़ी तो फेंड सिये रही हमारी निम्बू की बाग, तो गाइस इसमें निम्बू फरा था और हमने सारा निम्बू सभी पेड की निम्बू तोड लिये हैं और अब इसके नीचे सफाई कर रहे हैं तो गाइस ये देखिए इसके नीचे कितना बढ़िया साफ कर दिया है हमने ये डाल और इधर हमने हल्दिबो रखी है थोड़ी दर से भी है तो गाइस आज कमॉसम काफी जाद है अच्छा और प्यारा लग रहा है और ठंड ये तरफ तलाव है ये कई रोज से बारिस नहीं हो रहे तो ये तलाव गदम सूख मतलब थोड़ा बहुत पानी था सूख ही चुका था तो अभी तीन रोज इतनी लगातार तेज बारिस हुई कि ये तलाव भर गया है तो फ्रेंड सिदर हमारी भाएस है तो अभी ये तला बुल्क की मारना बोल गें मूँ पर भी काफी जादा लगा है तो ये तो सेंपू में ही मूँ बोर दी और ये वाली तो तलाव में घुसी ही नहीं ये तो कह रहे हैं मुझे जाड़ा लग रहा है अभी से इसको जाड़ा लगने लगा इसे और ये तलाव में घुसी ही नही उसमें काफी ज्यादा अच्छा करूंगा तो गाइस ये व्लोग आप लुको को कैसा लगा अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे तो इस व्लोग में जो भी कम्या हो उसे आप कमेंटे में बता सकते हैं उस में स्वारने के कोसिस करूंगा तो गाइस मिलते एक नेक्ष्ट ब्लोग में तक-Tक के लिए बाएं